Hello dear students, welcome to Smart Knowledge. प्यारे बच्चों, mid term exam class eight subject रहेगा Science और इवनिंग शिफ्ट का जो पेपर है उसको हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए इवनिंग शिफ्ट में क्या आया हुआ है। मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, तो मॉर्निंग शिफ्ट आप जो है वहाँ से देख सकते हो। तो हम इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों में साथ-साथ करेंगे, ठीक है। थोड़ा सा जो है आपको हो सकता है हल्की सी देखने में प्रॉब्लम हो, लेकिन आप जो है इसको इस तरह से जूम कर लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए डैश लेग्यूम पौधों की ग्रंथिकाओं में रहता है, तो कौन रहता है? Rhizobium. Dash live in root nodules of leguminous plant, तो कौन रहता है? राइजोबियम। आप हिंदी में भी लिख लेंगे, इंग्लिश वाले बच्चे इंग्लिश में लिख लेंगे राइजोबियम, ठीक है। क्या हो जाएगा? राइजोबियम। फर्स्ट का आंसर हो जाएगा राइजोबियम। सेकंड देखिए, spirogyra is an example of. Spirogyra किसका उदाहरण है? स्पायरोगायरा जो है एल्गा का उदाहरण है, यानी शैवाल। हिंदी में आ जाएगा शैवाल, ठीक है, और इंग्लिश में आ जाएगा एल्गा। क्या आ जाएगा? एल्गा, ठीक है, एल्गा आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, माए और अन्य कीटों को भगाने हेतु प्रयोग में लाए जाने वाली नेप्थलीन की गोलियों से क्या, नेप्थलीन की गोलियों से डैश प्राप्त की जाती है। Naphthalene balls used to repel moths and other insects are obtained from. तो नेप्थलीन बॉल्स जो है, जो कि अन्य कीटों को भगाने के लिए यूज़ की जाती है, किससे मिलती है हमें? तो वो किससे मिलती है हमें? कोयले से मिलती है। हिंदी में आ जाएगा कोयला, ठीक है, और कोल। क्या आ जाएगा? थर्ड का आंसर कोल आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, डैश कंपनों को आंतरकर्ण तक भेज देता है, तो कौन भेज देता है? तो जो कर्ण हिंदी में हो जाएगा ईयर, इंग्लिश में हो जाएगा ईयर ड्रम, यानी जो कर्ण पटह है, कर्ण पटह बोलेंगे, कर्ण पटह यानी ईयर ड्रम, ठीक है, ईयर ड्रम। ये फोर्थ का आंसर हो जाएगा आपका ईयर ड्रम। वो इनर ईयर तक जो है क्या भेजता है? कंपन को भेजता है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, कुत्ते बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति की ध्वनियों को सुन सकते हैं, तो ये बिल्कुल ट्रू है, ठीक है। Dogs they have the ability to hear sound frequencies of ever higher than twenty thousand hertz, तो ये क्या हो जाएगा? ये जो है आपका सत्य हो जाएगा, क्लियर है, ट्रू हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ट्रू हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, मिट्टी के तेल का इस्तेमाल स्टोव, लैंप और जेट वायुयान के ईंधन के रूप में किया जाता है, तो ये भी सत्य है। Kerosene oil is use to fuel stove for jet aircraft. PCRA लोगों को यातायात लाइटों पर गाड़ी का इंजन खुला रखने की सलाह देता है। PCRA advises people to switch on the engine at traffic lights, तो ये भी क्या हो जाएगा? जो है पीसीआरए यातायात लाइटों पर गाड़ी का इंजन खुला रखने की नहीं बंद करने की सलाह देता है, तो ये क्या हो जाएगा? फॉल्स हो जाएगा, असत्य। जैम, जेली और स्क्वैश का परिरक्षण नमक द्वारा किया जाता है, तो नमक द्वारा नहीं किया जाता, ये असत्य हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। संचरणीय रोग के कोई दो उदाहरण दीजिए। Name give two example of communicable disease. तो कम्युनिकेबल डिजीज़ जो है इसमें हो जाएगा, एक तो खांसी हो जाएगा, ठीक है, कॉमन कोल्ड एंड कोलरा, ठीक है, यानी हैजा। संचरणीय रोग के दो उदाहरण लिखने हैं, तो एक तो आपका हैजा हो जाएगा और एक जो है खांसी हो जाएगा। लिख लेंगे बेटा, खांसी, हैजा। और कम्युनिकेबल डिजीज़ इंग्लिश में क्या लिखेंगे? Cholera and common cold, cholera and common cold, ठीक है, कोलरा एंड कॉमन कोल्ड। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मोमबत्ती में इस्तेमाल होने वाले पेट्रोलियम का संघटक लिखिए। Which quality name the petroleum product used in candles. तो कैंडल्स में क्या यूज़ होता है? मोम का यूज़ होता है। तो क्या लिख देंगे इसके अंदर हम? इसके अंदर हम लिख देंगे मोम और इसके अंदर हम लिख देंगे पैराफिन वैक्स। आप इसमें पैराफिन मोम भी लिख सकते हो, इसमें आ जाएगा पैराफिन वैक्स। क्या आ जाएगा? पैराफिन वैक्स, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, ध्वनि की कौन सी गुणवत्ता उसकी तीक्ष्णता को निर्धारित करती है? कौन सी गुणवत्ता उसकी तीक्ष्णता को? Which quality of sound determine its pitch. तो क्या आ जाएगा? आवृत्ति आ जाएगा। आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी। क्या आ जाएगा बच्चों? फ्रीक्वेंसी, ठीक है, आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी। उसके बाद सामान्य श्वास की प्रबलता लिखो। तो सामान्य श्वास की प्रबलता टेन डीबी होती है। लाउडनेस ऑफ नॉर्मल ब्रीदिंग क्या होती है? टेन डीबी। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, सेक्शन बी दिया गया है, खंड ख, मच्छरों से फैलने वाली बीमारियों को रोकने के दो तरीके लिखो। Write two ways of preventing disease spread by mosquito. Mosquito से बचने के कोई दो उपाय लिखेंगे, ठीक है। खंड ख है सेक्शन बी, मच्छरों से फैलने वाली बीमारियों को रोकने का तरीके लिखने हैं। Write two ways of preventing disease spread by mosquito. यहाँ से आंसर करेंगे। सेकंड का देखिए, हमें कूलर टायर आदि में पानी जमा नहीं होने देना चाहिए और हमें अपने आसपास सफाई बनाए रखनी चाहिए। We should not allow water to collect in cooler tyres etcetera and we should keep surroundings clean. अपने चारों तरफ जो है क्या रखनी चाहिए? साफ सफाई रखनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किण्वन किसे कहते हैं? किसी एक अनाज का नाम लिखिए जो यीस्ट के उत्पादन के इस्तेमाल के लिए किया जाता है। What is fermentation? Write down the name of any one grain which is used for the growth of yeast. तो क्या होगा? Conversion of sugar into alcohol, ठीक है, यानी चीनी का शराब में परिवर्तन क्या कहलाता है? किण्वन या फर्मेंटेशन। और एग्जाम्पल रखेंगे वीट, बार्ले, राइस, गेहूँ, जौ, चावल एटसेट्रा। अगला क्वेश्चन है, जब तपेदिक का रोगी खांस रहा हो तो हमें उसके पास खड़ा होने से क्यों बचना चाहिए? Why should we avoid standing close to a tuberculosis patient while he she coughing? तो हमें क्यों बचना चाहिए? बिकॉज जो सूक्ष्म जीव हैं वो संक्रमित व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में फैल सकते हैं। Microbes can spread from infected person to a healthy person.
अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर है, वायु में गर्म करके कोयला जलाने पर क्या होता है? उद्योग में कोयले के प्रक्रम द्वारा उत्पाद के नाम लिखिए। What happens when coal coal is heated in air? Write the name of product obtained when coal is process in industry. तो देखिए, कोयला जब बर्न होता है it produce carbon dioxide gas. कोयला जलता है तो सी ओ टू गैस उत्पन्न करता है। कोक, कोल्टार और कोल गैस जो है इसके प्रोडक्ट रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अक्षय प्राकृतिक संसाधन और समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन में दो अंतर बताने हैं। Write two difference between exhaustible and inexhaustible natural resources. Answer लिखेंगे, inexhaustible resources present in unlimited quantity, यानी जो असीमित मात्रा में मौजूद हैं। प्रेजेंट इन लिमिटेड क्वांटिटी, यानी जो सीमित मात्रा में मौजूद हैं। एग्जाम्पल रहेगा सनलाइट, एयर, सूर्य की रोशनी, वायु, and forest, wild life, coal, जंगल, वन्यजीव, कोयला आदि। अगला क्वेश्चन है, सीएनजी का पूरा नाम क्या है और इसके दो महत्वपूर्ण उपयोग भी लिखिए। Write the full form of CNG and also write two important use. तो सीएनजी का पूरा नाम होगा compressed natural gas in power generation, as a fuel, as a starting material for chemical and fertiliser. तो संपीड़ित प्राकृतिक गैस और इसका उपयोग क्या है? बिजली उत्पादन में, ईंधन के रूप में, रसायन और उर्वरक के प्रारंभिक सामग्री के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ध्वनि की प्रबलता ध्वनि उत्पन्न करने वाले कंपनों के आयाम से कैसे संबंधित है? What is the relation between the loudness and amplitude of the vibrating vibration produce the sound? Loudness of a sound is proportional to the square of the amplitude of the vibration producing the sound. ध्वनि की तीव्रता उस कंपन के आयाम के वर्ग के समानुपाती होती है जो ध्वनि उत्पन्न करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपन क्या है? ध्वनि किन तीन माध्यम से होकर गुजर सकती है? What is vibration? What are the three medium through which sound can travel? Answer रहेगा टू एंड फ्रो मूवमेंट, ठीक है, to and fro movement of an object, किसी भी वस्तु का आगे पीछे गति करना। और किन तीन माध्यमों से होकर गुजरेगी? सॉलिड, लिक्विड एंड गैस, ठोस, द्रव और गैस। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सात है, दो संगीत वाद्य यंत्रों के नाम बताइए जो कंपन करने वाले तारों से ध्वनि उत्पन्न करते हैं। इनका कंपमान भाग भी लिखना है। Name two musical instrument which produce sound by vibrating string and also their, uh, write their vibrating part. इसमें आ जाएगा वीणा स्ट्रेच रिंग, वीणा खिंची हुई तार, टेबल तबला स्ट्रेच मेम्ब्रेन खिंची हुई झिल्ली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, सूक्ष्म जीव क्या है होते हैं? सूक्ष्म जीवों के विभिन्न समूह के नाम बताइए। What are microbes और micro organism? Name different group of microbes.
Microscopic organism too small to see seen with naked eyes, ठीक है, इसमें एग्जाम्पल रहेंगे बैक्टीरिया, फंजाई, प्रोटोजोआ, एल्गा। सूक्ष्म जीव जो नग्न आंखों से नहीं देखे जा सकते, बैक्टीरिया, फफूंद, प्रोटोजोआ, शैवाल। और में दिया गया है, क्या हम सूक्ष्म जीवों को केवल नंगी आंखों से देख सकते हैं? यदि नहीं तो उन्हें कैसे देखा जा सकता है? Can micro organism can be seen with naked eyes, how can they see be seen? तो हम नहीं देख सकते, इसमें आपका आंसर आ जाएगा नहीं। और उन्हें कैसे देखा जा सकता है? माइक्रोस्कोप के द्वारा, ठीक है, तो आप लिख देंगे माइक्रोस्कोप, ठीक है, कैसे देखा जा सकता है? माइक्रोस्कोप। नेक्स्ट देखिए, सेकंड क्वेश्चन है इसी में, विषाणु अन्य सूक्ष्म जीवों से किस प्रकार भिन्न है? विषाणु से होने वाला एक सामान्य रोग लिखिए। How virus is different from micro organism, name one common elements caused by micro organi caused by virus. तो देखिए उसमें फर्स्ट वाला जो हमें किया था नो आ जाएगा, और with the help of microscope, microscope की सहायता से। सेकंड का रहेगा reproduce only inside the cells of host organism, केवल मेजबान जीव की कोशिका के अंदर ही ये पुनरुत्पादन करते हैं। और एग्जाम्पल रहेगा कफ एंड कोल्ड, इन्फ्लुएंजा, ये किससे होते हैं? वायरस से, खांसी और सर्दी, इन्फ्लुएंजा। नेक्स्ट देखिए, हमारे जीवन में सूक्ष्म जीवों की किन्हीं तीन उपयोगिताओं के नाम लिखिए। Write any three usefulness of micro organism in our lives. Answer रहेगा used as antibiotics, production of curd, increase soil fertility, clean the environment, यानी एंटीबायोटिक्स के रूप में दही का उत्पादन, मिट्टी की उर्वरता बढ़ाते हैं, पर्यावरण को साफ रखते हैं। उसके अलावा इन फर्मेंटेशन यानी किण्वन में। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित मानव रोग के लिए रोग कारक सूक्ष्म जीव और संचरण का तरीका लिखिए। Write causative micro organism and mode of transmission in following human disease. तो इसमें आ जाएगा क्षय रोग, हैजा और पोलियो, ट्यूबरक्लोसिस, कोलरा और पोलियो। तो आप लिख देंगे इसमें देखिए जो है क्या आ जाएगा, बैक्टीरिया एयर मोड है, बैक्टीरिया वाटर मोड है, पानी से फैलेगा, वायरस एयर और वाटर दोनों हैं, ठीक है। तो ये आपका आंसर रहेगा, वायरस यानी विषाणु, बैक्टीरिया यानी जीवाणु। नेक्स्ट है पेट्रोलियम कैसे बनता है, समझाइए। How is petroleum formed, explain. Answer लिखेंगे, from organism living in sea, dead organism body settled at the bottom get covered, over million of years it transform into petroleum and natural gas. समुद्र में रहने वाले जीवों से बनता है, मृत जीवों के शरीर समुद्र की तह में जम गए और ढक गए, लाखों वर्षों में ये पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस में बदल गए। अगला क्वेश्चन है, अ, संगीत और शोर में क्या अंतर है, उदाहरण सहित बताइए। What is the difference between music and noise. Answer रहेगा म्यूजिक क्या है, जो हमारे कानों को अच्छा लगे, pleasant to ears, and noise क्या है, unpleasant to ears. For example रहेगा sound produced by harmonium and sound produced on a busy road क्या होगा, नॉइस होगा, ठीक है। संगीत और शोर, संगीत देखिए कानों को सुहावना लगता है तो शोर कानों को अप्रिय लगता है। उदाहरण रहेंगे हारमोनियम द्वारा उत्पन्न ध्वनि संगीत है और व्यस्त सड़क पर उत्पन्न ध्वनि शोर है।
नेक्स्ट देखिए, कर्णपटह का क्या कार्य है? What is the function of ear drum? तो कर्णपटह का क्या कार्य है? Send vibration to inner ear, कंपन को आंतरिक कान तक पहुंचाता है। नेक्स्ट है, पानी से भरी एक धातु की डिश के किनारे पर एक चम्मच से चोट मारी जाती है, इस क्रियाकलाप में क्या परिवर्तन देखा जाता है? कोई दो परिवर्तन बताएंगे। A metal dish filled with water is striked at edges with a spoon, what changes can be observe, write any two changes. ठीक है, उसके अलावा सेकंड है, ध्वनि प्रदूषण से होने वाला कोई एक नुकसान क्या है? Write any one harm of noise pollution. तो इसमें आप लिखेंगे जब हम उसको मारते हैं तो क्या होगा, वेव्स प्रोड्यूस होती हैं, तरंगों का उत्पादन होता है। साउंड कैन बी ऑब्जर्व और हियर, ध्वनि को देखा और सुना जा सकता है। इसमें आ जाएगा लैक ऑफ स्लीप, हाइपरटेंशन और एंजाइटी होती है, नींद में कमी आना, उच्च रक्तचाप और चिंता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह, इसमें रेखांकित शब्दों को सही करके कथनों को पुनः लिखना है। तो प्रति मिनट होने वाले दोलनों की संख्या को दोलन की आवृत्ति कहते हैं, मिनट की जगह सेकंड आएगा। वातावरण में अवांछित ध्वनियों को वायु प्रदूषण नहीं कहते, शोर कहते हैं। क्या कहते हैं? शोर कहते हैं। सुखद ध्वनियाँ शोर कहलाती हैं, सुखद नहीं जो कानों को अप्रिय लगे, अप्रिय ध्वनियाँ क्या कहलाती हैं? शोर कहलाती हैं। सड़क के किनारे पेड़ लगाने से ध्वनि प्रदूषण को बढ़ाया जा सकता है, तो बढ़ाया नहीं घटाया जा सकता है। आवृत्ति को डेसिबल में व्यक्त करते हैं, आवृत्ति को डेसिबल में नहीं हर्ट्स में व्यक्त करते हैं, एच जेड आ जाएगा। पुरुषों के वाक्तंतुओं की लंबाई पंद्रह एम एम होती है, तो पंद्रह नहीं बीस एम एम होती है। ठीक है, तो ये आ जाएगा। इसमें देखिए the number of oscillation per minute की जगह सेकंड आ जाएगा, कॉल्ड एयर पोल्यूशन की जगह नॉइस पोल्यूशन आ जाएगा, प्लेजेंट की जगह अनप्लेजेंट आ जाएगा, इंक्रीज की जगह डिक्रीज आ जाएगा, डेसिबल की जगह हर्ट्स आ जाएगा। ठीक है, और vocal cord in man are about fifteen M M नहीं होते, ट्वेंटी एम एम होते हैं। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर हो जाएगा बच्चों, यहाँ से आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, read the passage and answer the following question. Natural resources can be divided into two kinds. तो ये आप जो है अच्छे से इसको पढ़ लेंगे। ठीक है, तो और यही दिया गया है इधर हिंदी मीडियम में। प्राकृतिक संसाधनों को दो प्रकार बांटा जा सकता है, अक्षय और समाप्त होने वाले। तो इसमें देखिए फर्स्ट का आंसर आपका समाप्ति, समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन एग्जॉस्टिबल नेचुरल रिसोर्सेज कौन से रहेंगे, मात्रा में असीमित होते हैं। और जो है इसमें आ जाएगा अनलिमिटेड, समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन हैं। ठीक है, तो इसका आंसर आपका थर्ड हो जाएगा, ये मात्रा में कम होते हैं, लिमिटेड इन क्वांटिटी। नेक्स्ट देखिए जीवाश्म ईंधन प्राप्त किए जाते हैं, fossil fuel are obtained from मृत जीव से, dead remains of living organism. उसके बाद नेक्स्ट देखिए मृत वनस्पति के कार्बनीकरण से कौन सा पदार्थ बनता है, तो क्या बनता है, कोयला, कोल आ जाएगा।
नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पेट्रोलियम का अवयव नहीं है? Which of the following is not a constituent of petroleum. तो इसमें आ जाएगा आपका कोक, ठीक है, थर्ड कोक आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 14, इसको पैराग्राफ को आप जो है अच्छे से गद्यांश को पढ़ लेंगे और पढ़ने के बाद इसमें आप क्वेश्चन के आंसर करेंगे। फर्स्ट है, निम्नलिखित में से प्रकाश संश्लेषण के लिए क्या आवश्यक नहीं है? तो क्या आवश्यक नहीं है इसके अंदर? नाइट्रोजन आवश्यक नहीं है, ठीक है, which is not necessary for photosynthesis nitrogen. कवक के बीजाणुओं को अंकुरण में वृद्धि करने के लिए आवश्यकता होती है to germinate and grow fungal spores need. किसकी आवश्यकता होती है? नाइट्रोजन की कमी वाली मृदा की, ठीक है, नाइट्रोजन की कमी वाली मृदा की आवश्यकता होती है, soil which lack in nitrogen. कवक होते हैं तो क्या होते हैं? सूक्ष्मजीवी, रुई जैसे धागे और मृतजीवी, तो यही सारे होते हैं। फोर्थ आंसर हो जाएगा all of the above, fungi are all of the above जो है आंसर हो जाएगा, ठीक है, आपका इसका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। अगले में देखेंगे, इसमें आपका आ जाएगा सड़े गले पदार्थों पे कौन निर्भर रहता है, वो रहते हैं मृतजीवी, तो इसमें आ जाएगा मृतजीवी saprophytic nutrition which depends on dead and decaying matter. Question number 15 दिया गया है, इसमें गद्यांश को पढ़ना है। उस जीव का निवास स्थान क्या है जिसका शरीर सुव्यवस्थित और फिसलन भरा है? तो इसमें आ जाएगा आपका सेकंड रेगिस्तान, ठीक है, उस जीव का निवास स्थान बताना है तो रेगिस्तान आ जाएगा। What is the habitat of an animal whose body is streamlined and slippery, तो क्या आ जाएगा? डेजर्ट आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, केचुआ सांस लेता है किससे? त्वचा से सांस लेता है, स्किन से। निम्नलिखित में से कौन सा सवाल केवल जैविक घटक का प्रतिनिधित्व करता है? तो जलीय पौधा, मछली, मेंढक, कीड़ा, ये जैविक घटक हैं, तो ये जो है थर्ड हो जाएगा। Biotic component only aquatic plant, fish, frog, insects. उसके बाद देखिए लास्ट क्वेश्चन है, विषम को चुनना है, तो इसमें आपका आ जाएगा रूट्स ऑफ बैनियन ट्री, ठीक है, ये पौधे के बीज, मुर्गी के अंडे, आलू की कलिका, ये सब प्रजनन के संबंध में है, बट इसमें जो है ये आ जाएगा। उसके बाद इसमें लास्ट आ जाएगा number fourth, root root of banyan tree, ये आ जाएगा। तो ये था बच्चों आपका इवनिंग का Science का पेपर। आई होप सभी बच्चों को सारा पेपर क्लियर हो गया है, आंसर की आपको क्लियर है, सारे आंसर्स क्लियर है। फिर भी अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को कीजिए सब्सक्राइबर। आप जो है आपको सारे सब्जेक्ट के sample paper इस चैनल पर मिलेंगे, सारी मार्किंग स्कीम मिलेंगी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.